Sushmita Sen ने कुछ ही दिनों पहले बताया कि उन्हें हार्ट अटैक आया था लास्ट week और अब वो ठीक है। Sushmita की हेल्थ को लेकर अब जो डिटेल्स सामने आई है वो सुनकर यही लगता है कि मिस यूनिवर्स होने के बावजूद, इतनी फिटनेस पर ध्यान देने के बावजूद Sushmita ऐसी गलती कैसे कर सकती है कि उनकी जान भी जा सकती थी। एक्चुअली आज Sushmita Sen ने एक लाइव सेशन किया अपने फैंस के लिए। वो इंस्टा लाइव पर आई थी और इसी दौरान Sushmita ने हार्ट अटैक की डिटेल्स के बारे में बात की थी। उन्होंने कहा था कि उनके हार्ट में 95% ब्लॉकेज था और उनकी जान बचने के चांसेस बहुत कम थे। हम सब जानते हैं कि एक उम्र के बाद लोगों को हर छः महीने में अपनी पूरी फिजिकल फिटनेस को टेस्ट करना चाहिए और अपनी जांच करवानी चाहिए और दिल की जांच तो बहुत ज़रूरी है। तो क्या Sushmita Sen जो इतनी बड़ी सेलिब्रिटी है, उन्हें ये चीज़ नहीं पता कि टाइम टाइम पर उन्हें अपनी हेल्थ को चेक करवाना चाहिए? वैसे आपको बता दें कि 27 फरवरी को Sushmita Sen को हार्ट अटैक आया था, उस टाइम जब वो अपने सेट पर थी और वो शूट कर रही थी। शूटिंग के दौरान उन्हें चेस्ट में थोड़ा अनईजी फील हुआ, जिसके बाद सेट पर ही डॉक्टर मौजूद था, उसे बुलाया गया और उसके बाद Sushmita Sen को नानावटी हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां डॉक्टर ने तुरंत उनका इलाज शुरू किया। शरीर में एक छोटा सा चीरा लगाया गया जिसके ज़रिए स्टैंड फिक्स किया गया और एक दो दिन और उन्हें ऑब्जर्वेशन के लिए हॉस्पिटल में ही रखा गया। 1 मार्च को Sushmita को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज कर लिया गया और अब वो अपने घर पर ही है, रेस्ट कर रही है, रिकवर कर रही है। उनका कहना है कि क्योंकि वो एक्टिव रहती है, फिजिकल फिटनेस पर ध्यान देती है, तो रिकवर होने में उन्हें आसानी हुई। वहीं लोग ये कह रहे हैं कि इतनी बड़ी सेलिब्रिटी होकर क्या हर छः महीने में अपनी जांच नहीं करवा सकती? अगर Sushmita Sen ने पहले ही ये जांच करवाई होती तो उन्हें पता लग जाता कि उनके हार्ट में ब्लॉकेज है और वो पहले ही सतर्क हो सकती थी। वो ज़िंदगी चांसेस पर नहीं जीती, क्योंकि हम सब जानते हैं कि तीन हार्ट अटैक में इंसान की जान चली जाती है।